गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, आज मैं फिर से लाया हूँ आप लोगों के लिए सारे रूल्स जो कि जो कि एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कल रूल नंबर फोर तक पढ़ा था वन टू थ्री फोर अब आप पढ़ोगे फाइव सिक्स सेवन एट दोस्तों, आपको मैंने पीछे जो भी पढ़ाया है, आपने नोट्स बना करके लिख लिया होगा और आपको समझ में भी आया होगा। आपने mock test में बहुत अच्छा किया, मैंने देखा तो इसका भी mock test में आपको देखना होगा, देना होगा टेस्ट और मैं देखूँगा कि उसमें कौन अच्छा कर रहा है, कौन अच्छा नहीं कर रहा है। दोस्तों, नोट्स बना के ज़रूर पढ़ना, क्योंकि पूरे कोर्स को ख़त्म होने के बाद मैं एक टेस्ट लूँगा जिसमें आपको मैं चाहता हूँ कि आप hundred out of hundred marks लाओ, यानी फुल आउट ऑफ फुल लाओ। दोस्तों, टाइम वेस्ट न करते हुए आइए शुरू करते हैं। जो हमारा रूल है, subject plus let plus object plus V one. दोस्तों, पहले मैं बता दूं कि इस लेट का हिंदी होता है आज्ञा देना, ये ऑब्जेक्ट है और ये प्लस we one है। अब दोस्तों दोस्तों थोड़ा इसमें लिखने में थोड़ा दिक्कत होता है। एक डिवाइस मैंने मंगाया है जो कि बहुत जल्द आने वाला है दो चार दिन में, तो मैं और भी बहुत अच्छे तरीके से आपके सामने सब कुछ डिस्प्ले कर पाऊँगा। तो दोस्तों, ये जो लेट दिख रहा है ना, लेट आज्ञा देना, ये हिंदी देता है आज्ञा देना, ये ऑब्जेक्ट है और ये we one है। अब ये पूछता क्या एग्जाम में दोस्तों, ये ये पूरा दिखा देगा आपको और ये वर्ब को ही भरने को देगा या कॉमन एरर में ये गड़बड़ करेगा। आपको याद रखना है वर्ब का पहला रूप, यानी गो वेंट गॉन की बात करें तो पहला रूप है हमारा गो, तो we one होना चाहिए। साथ ही साथ थोड़ा कभी कभी ये भी पूछता है कि ये जो ऑब्जेक्ट है ना, लेट के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस ही आना चाहिए, नहीं ऑब्जेक्ट आना चाहिए। जैसे आई और मी की बात करें तो आई नहीं, आई सब्जेक्ट है, मी होगा। दे और देम की बात करें तो दे नहीं देम होगा, क्योंकि देम ऑब्जेक्ट है। और होगा भी क्यों नहीं, क्योंकि देखो दोस्तों, लेट एक क्रिया है और वर्ब के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस ही आता है, वर्ब के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट ही आता है। तो आप इस स्ट्रक्चर को ध्यान से देखो, कभी भी आपको लेट के बाद दो चीज़ें स्पेशली याद रखनी है, एक तो ऑब्जेक्ट आना चाहिए, फिर वर्ब का पहला रूप आना चाहिए। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, लेट की हिंदी क्या मैंने बताई है दोस्तों, आज्ञा देना। तो एग्जाम्पल है कि I let you. अब देखो दोस्तों, लेट ही मेन वर्ब है हमारे यहाँ पे, तो I let you, जैसे अगर ये होता है आई बीट you तो मैं तुम्हें पीटता हूँ, आई टीच यू मैं तुम्हें पढ़ाता हूँ, तो I let you का हिंदी है कि मैं तुम्हें आज्ञा देता हूँ to play in the garden, garden में खेलने का। तो दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान से देखो, you object हो गया और इसके बाद वर्ब आना चाहिए था तुरंत, लेकिन यहाँ पे क्या दिया है दोस्तों, टू प्लस we one, जो कि गलत है। यहाँ पे सिर्फ क्या होना चाहिए था, प्ले। तो दोस्तों एकदम ऐसे ही वो बड़े बड़े सेंटेंस दे देता है और ये छोटी सी गलती करता है, तो आपको थोड़ा सा सतर्क रहना है। I let you play in the garden, मैं तुम्हें आज्ञा देता हूँ बागीचा में खेलने का। दोस्तों लेट का सेकंड फॉर्म भी फॉर्म भी लेट ही होता है, तो इसका हिंदी ये भी निकल सकता है कि मैंने तुम्हें आज्ञा दिया प्ले इन द गार्डन, इसको नहीं छूना एकदम, भी ए we one होना चाहिए। अगला एग्जाम्पल है कि सी will let me. अब ये विल कहाँ से आ गया, तो दोस्तों मेन तो हमारा लेट है, लेकिन टेंस के हिसाब से अगर मान लो गा गे कहना है तो विल तो लगाना ही पड़ेगा। तो सी will let me, वह मुझे आज्ञा देगी टू डांस देयर, वहाँ नाचने के लिए। तो अभी मैंने क्या बताया दोस्तों, लेट के बाद ऑब्जेक्टिव केस, चलो आई का मी आया ठीक है, लेकिन आगे जो वर्ब है we one वो तो we one होना चाहिए ना, तो यहाँ पर टू नहीं होगा, केवल डांस होना चाहिए था।
She will let me, वह मुझे आज्ञा देगी डांस देर, वहाँ नाचने का। तो टू नहीं होगा, याद रखिए, एकदम ऐसे ही हूबहू बड़े बड़े सेंटेंस आ जाते हैं। तीसरा एग्जाम्पल है कि you cannot let him to jump, बहुत ही सिंपल है, तुम आज्ञा नहीं दे सकते, कैनॉट लेट है, केवल लेट रहता है तो तुम आज्ञा देते हो, लेकिन कैनॉट है तो तुम सकना सकने का सेंस आएगा कि तुम आज्ञा नहीं दे सकते हो। हिम उसको, ठीक ही है भाई, ऑब्जेक्टिव केस में है हिम, ही की जगह हिम है तो ठीक ही है, तो तुम उसको आज्ञा नहीं दे सकते हो कूदने का। तो दोस्तों यहाँ पे टू फालतू में है ना, टू नहीं होना चाहिए था, केवल हमें भी वन लगाना वहाँ पे, भी वन वर्ब का पहला रूप। तो jump, you cannot let him jump, तुम उसे आज्ञा नहीं दे सकते कूदने का। अगला एग्जाम्पल है दोस्तों, हु वो ऐसी आता है, मैं सेंटेंस सिंपल दिया हूँ ताकि आप आसानी से समझ पाओ, प्रैक्टिस करोगे आपको बड़े से बड़े सेंटेंस तुरंत हल हो जाएंगे। कई बच्चों ने मुझे कमेंट किया कि सर आपने कल जो भी पढ़ा है, जो भी पीछे का रूल्स आपने बताया सर, वो बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन सेट्स, बड़े बड़े बढ़िया बढ़िया सेट्स में दिया हुआ है, मॉडल पेपर में दिया हुआ है। तो दोस्तों हल्के में नहीं लेना है, एकदम बढ़िया से पढ़ना है। You always let, तुम हमेशा लेट, लेट है भी वन है हमारे यहाँ पे, तो आज्ञा देते हो, ताते थी, तुम हमेशा आज्ञा देते हो राम को और मुझको। तो दोस्तों यहाँ पे ध्यान से देखो, एक्चुअली इसमें दो दो ऑब्जेक्ट है, लेट क्रिया के बाद दो दो ऑब्जेक्ट है और एक वर्ब है, वो तो आना था भाई भी वन, तो दो दो ऑब्जेक्ट है, लेकिन राम तो नाम है, राम सब्जेक्ट भी है, राम ऑब्जेक्ट भी है, और लेट के बाद आया है तो ये पक्का ऑब्जेक्टिव केस में होगा, लेकिन आई तो सब्जेक्टिव केस में आता है, आई का ऑब्जेक्टिव केस मी होता है। देखो दोस्तों, नाम सब्जेक्टिव केस और ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव केस दोनों हो सकते हैं, लेकिन प्रोनाउन जो होता है ना, जैसे ही का हिम, सी का हर, दे का देम, ये सब थोड़े अलग अलग हैं। तो आई का ऑब्जेक्टिव केस मी होता है, आप आई से काम नहीं चला सकते। तो you always let Ram and me drive the car, V one है, ठीक ही है, तो राम भी है और आई भी है, तो आई की जगह यहाँ पे मी होना चाहिए। अब अगर आप कहोगे कि राम को भी ऑब्जेक्टिव केस बनाओ तो ये नहीं बन सकता, राम तो सब्जेक्ट भी है और ऑब्जेक्ट भी है, लेकिन आई सब्जेक्ट है और मी ऑब्जेक्ट है। ड्राइव ठीक है यहाँ पे, ओके। mock test में सब आपको दिखा दे, दिखेगा, ध्यान से सॉल्व करिएगा। She does not let me to sing, she does not let, अगर रहता सी लेट तो वह आज्ञा देती है, लेकिन यहाँ पे नेगेटिव है दोस्तों। शी डज नॉट लेट, वह आज्ञा नहीं देती है, जैसे शी डज नॉट गो, वह नहीं जाती है, शी डज नॉट प्ले, वह नहीं खेलती है, तो शी डज नॉट लेट, वह आज्ञा नहीं देती है। मी मुझको, ठीक ही ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव केस में है मी। टू सिंग गाने का, तो ये गलत है दोस्तों, यहाँ पे सिर्फ सिंग होना चाहिए था, क्योंकि अभी आपने पढ़ा कि सिर्फ वी वन आता है। I know that you will not let me to go, मैं जानता हूँ कि तुम यू विल नॉट लेट, तुम आज्ञा नहीं दोगे क्या करने का, तो you will not, I know you will not let me to go, मैं जानता हूँ कि तुम आज्ञा नहीं दोगे जाने का। तो दोस्तों यहाँ पे टू नहीं होगा, क्योंकि लेट के बाद ऑब्जेक्ट आया है, ठीक है, और इसके बाद सिर्फ वी वन चाहिए, लेकिन यहाँ पे टू प्लस वी वन दिया है, तो सिर्फ गो होगा। याद रखिएगा, एकदम ऐसे ही हूबहू आने वाला है एग्जाम में। कोई भी डाउट हो पूछिएगा।
She does not let you to do this work, she does not let, वह आज्ञा नहीं देती है। जैसे शी डज नॉट प्ले, वह नहीं खेलती है। शी डज नॉट लेट, वह आज्ञा नहीं देती है। टेंस के हिसाब से ये सब बदलता रहता है। तो इसके बाद ऑब्जेक्टिव केस यू, तो दोस्तों आई का मी होता है ना, अलग अलग होता है, लेकिन यू का ऑब्जेक्टिव केस यू होता है, प्रोनाउन में आपने पढ़ा होगा। तो she does not let you, वह तुम्हें आज्ञा नहीं देती है टू डू दिस वर्क, इस काम को करने का। तो दोस्तों यहाँ पर टू नहीं होगा, सिर्फ डू होगा, केवल हमें वी वन चाहिए। तो she does not let you do this work, वह आज्ञा नहीं देती है तुमको यह काम करने का। अगला एग्जाम्पल है let him to go, let him to go there alone. Let का हिंदी आज्ञा देना, आप कहोगे यहाँ पे सब्जेक्ट तो है नहीं, कोई बात नहीं, सेंटेंस सिर्फ वर्ब से भी शुरू हो जाते हैं। जैसे यू प्ले क्रिकेट, मैं ये भी तो कह सकता हूँ प्ले क्रिकेट, क्रिकेट खेलो। तो लेट का हिंदी आज्ञा देना, तो आज्ञा दो हिम उसको, ठीक ही है अभी तक। टू गो देयर अलोन, वहाँ जाने का, तो दोस्तों यहाँ पे ये टू नहीं होगा। Let him go there alone, वहाँ उसको जाने का आज्ञा दो अकेले। सिंपल है, लेट के बाद ऑब्जेक्ट है और उसके बाद वी वन चाहिए, टू हटा दो। अगला एग्जाम्पल है ही लेट्स, अब लेट में एस क्यों लगाया भाई, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, ताते थी, वह जाता है, ही गोज, वह पढ़ता है, ही रीड्स, वह नाचता है, ही डांसेज, वैसे वह आज्ञा देता है ताते थी, तो ही सिंगुलर है, थर्ड पर्सन है, इसलिए एस लगा है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की बातें हो रही हैं यहाँ पे। तो he lets me to sing a song, वह आज्ञा देता है, ही लेट्स मी, वह आज्ञा देता है मुझे, मी ठीक ही ऑब्जेक्ट है, टू सिंग अ सॉन्ग, एक गाना गाने का, तो ये वर्ब है दोस्तों, और यहाँ पे सिर्फ वर्ब भी वन होना चाहिए था, टू नहीं होना चाहिए था। तो ऐसे ही एकदम आएगा दोस्तों, एकदम याद रखिएगा, mock test में देखिएगा। अगला रूल हमारा है, बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, एकदम इंपॉर्टेंट में लिखिएगा इसको, वेरी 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 इंपॉर्टेंट में लिखिएगा। इसमें दो रूल मैं बताऊंगा, ए और बी, ध्यान से समझना है। सब्जेक्ट प्लस हैज़ हैव एक ही चीज़ है, हैज़ सिंगुलर के लिए, हैव प्लूरल के लिए। या हैड को देख लो, हैड तो कहीं भी आ जाता है लेकिन पास्ट होता है, और विल हैव शैल हैव ये फ्यूचर में होता है। अब इसकी हिंदी क्या है, तो इसकी हिंदी है चुका है, इसकी हिंदी चुका था, इसका हिंदी चुका होगा, चुका होगा। इसके बाद हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, यही हमें ध्यान देना है। वर्ब का थर्ड फॉर्म बोले तो गो वेंट गॉन, गॉन की बात करेंगे। डू डिड डन, डन की बात करेंगे। प्ले प्लेड प्लेड, तो थर्ड फॉर्म प्लेड की ही बात करेंगे। तो हैज़ हैव हो, चाहे हैड हो, चाहे विल हैव शैल हैव हो, इसके बाद वी थ्री आता है। और अगर निगेटिव बनाना तो यहाँ पे नॉट लगा लेना, सिंपल। हैज़ हैव के बाद नॉट लगा लेना, या हैड के बाद लगा लेना, या विल हैव या शैल हैव के बाद लगा लेना। दोस्तों इसमें समझने लायक क्या है मैं अभी आपको बताता हूँ। ये जो रूल नंबर हमारा बी है ना, subject plus had plus better plus V one. अब यहीं पे ध्यान देना दोस्तों कि अगर सिर्फ हैड आ जाए, हैज़ आ जाए, हैव आ जाए, विल हैव आ जाए, शैल हैव आ जाए, तो आप वी थ्री लगाना, लेकिन अगर हैड बेटर आ जाए तो आप वी वन लगाना, यही वो पूछेगा। तो रूल नंबर सिक्स में ए और बी दो पार्ट है।
अब इसको निगेटिव बनाने की बात करें तो दोस्तों इसमें हैड के बाद आप नॉट मत लगाना। अभी ऊपर वाले में आपने क्या किया, हैज़ हैव के बाद नॉट लगा सकते हो, हैड के बाद नॉट लगा, लगा सकते हो, विल हैव और शैल हैव में विल और शैल के बाद नॉट लगता है। लेकिन यहाँ पर क्या है ना, ये हैड बेटर के बाद नॉट लगेगा। अगर इसमें नॉट लगाना होगा तो नॉट आप बाद में लगाओगे। बताते हैं आगे एग्जाम्पल्स देकर के डिटेल में, मैं फिर से समझाता हूँ। हैज़ हैव या हैड या विल हैव या शैल हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, पहला रूल। दूसरा, सब्जेक्ट के साथ हैड बेटर हो, केवल हैड ना हो, तो अब आप सिर्फ भी वन लगाओगे, सिर्फ आप क्या लगाओगे, भी वन लगाओगे। हिंदी क्या है इसकी, अच्छा होगा कि मैं ये करूँ। एग्जाम्पल देकर के समझाता हूँ। अच्छा होगा कि मैं ये करूँ, subject plus had plus better plus V one. अच्छा होगा कि मैं ये करूँ, तो समझना इसको हिंदी से भी क्लियर हो जाएगा। इसका आप हिंदी लिख लो कि अच्छा होगा कि मैं ये करूँ, मैं माने सब्जेक्ट समझ लो, इसकी हिंदी लिख लो आप, अच्छा होगा कि मैं ये करूँ। समझाता हूँ एग्जाम्पल से। राम हैज़ डांस्ड, अब देखो सिर्फ हैज़ है, वी थ्री है, ठीक है। राम नाच चुका है वेरी नाइसली, बहुत ही अच्छे से, ठीक है भाई। अगला एग्जाम्पल है they have done it, has have की बात करें, हैव प्लूरल के साथ आता है, आया है, दे प्लूरल है, दे हैव डन इट, वे इसे कर चुके हैं जस्ट नाउ, ठीक अभी, भी थ्री है डन, ठीक ही है। अगला एग्जाम्पल है I had better done this work. अब देखो दोस्तों यहाँ पे हैड नहीं है, सिर्फ ये हैड बेटर है, और हैड बेटर के बाद मैंने क्या बताया है, वर्ब का पहला रूप, हु बहु ऐसे एग्जाम में आएगा। तो यहाँ पे डू होना चाहिए था, एक्चुअली डन थर्ड फॉर्म है डू का, डू डिड डन आपने सुना होगा। तो I had better do this work, इसका हिंदी है अच्छा होगा कि मैं यह काम कर लूँ। हाँ दोस्तों अगर ये नेगेटिव रहता तो I had not better do this work, नहीं, I had better not do this work. अगर हम इसी को नेगेटिव बनाते तो आप नॉट कहाँ लगाते, आप इधर लगाते वर्ब के साथ। वही they have done it just now का नेगेटिव बनाते तो they have not done, they have not done, लेकिन यहाँ पे बेटर के बाद नॉट लग रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो I had better not done this work, न कि I had not better done this work. अगला एग्जाम्पल है she had better to play in the ground. अब देखो दोस्तों यहाँ पे हैड बेटर, हैड बेटर ही ध्यान देना, एग्जाम में वही आता है। तो शी हैड बेटर प्ले, यहाँ पे सिर्फ वर्ब का पहला रूप होना चाहिए था। She had better play in the background, माने अच्छा होगा कि वो, अच्छा होगा कि वो प्लेग्राउंड में खेले। तो हैड बेटर के बाद क्या आता है, वर्ब का पहला रूप आता है। लेकिन अगर इसको नेगेटिव बनाते, बनाते तो, तो she had better not play in the ground, इसका हिंदी है कि अच्छा होगा कि वो प्लेग्राउंड में न खेले। दोस्तों हैड के बाद नॉट बिल्कुल मत लगाना।
You will have corrected the answer. देखते हैं, विल हैव है, सिर्फ अगर हैव होता तो चुका है, विल हैव है तो चुका होगा, और इसके बाद वी थ्री आता है, आया है, करेक्ट सुधारना, करेक्टेड, करेक्टेड थर्ड फॉर्म है, तो तुम सुधार चुके होगे उत्तर को, एकदम सही है सेंटेंस। अगर नेगेटिव बनाना होता तो हम विल के बाद लगाते हैं, you will not have corrected the answer, लेकिन ये नहीं आएगा स्पेशली, स्पेशली हमने जो अभी हैड बेटर के बाद नॉट लगाना सीखा ना, वही आता है। एक और बात दोस्तों, विल हैव और शैल हैव, ये जो दो चीज़ें हैं, विल हैव और शैल हैव, एग्जाम में अक्सर देखा गया है, विल हैव या शैल हैव, विल शैल एक ही चीज़ होता है, के साथ कभी भी आप हैज या हैड मत लगाना, सिर्फ हैव। विल शैल के साथ अगर हैज हैव हैड की बात करें तो सिर्फ हैव लगता है, इसके पीछे भी रीजंस है, अब धीरे धीरे ही जानोगे। तो विल हो चाहे शैल हो, इसके साथ अगर हैव आता है तो ठीक, लेकिन अगर आपको कहीं हैज या हैड दिख गया तो ये गलत है। जैसे अगर यू विल हैव की जगह हैज दिया रहता है या हैड दिया रहता है तो ये गलत हो जाता है, ऐसा कोई रूल ही नहीं है। तो याद रखिएगा, विल हैव होता है, ना कि विल हैज, ना कि विल हैड। तो you will have corrected the answer कह दिया कि तुम इस उत्तर को, तुम उत्तर को सुधार चुके होगे। अगला एग्जाम्पल है, she had better help the poor. Had better के बाद भी वन आना चाहिए, वर्ब का पहला रूप, और हेल्प भी वन है ही, तो अच्छा होगा कि वह गरीब लोगों की मदद करे। She had better help the poor, अच्छा होगा कि वह गरीब लोगों की मदद करे। She had better help the poor, सही है। अगला एग्जाम्पल है, Rita had worked hard to get success. Rita ने मेहनत किया है, worked hard to get success, सफलता पाने के लिए, तो हैड के बाद वी थ्री आना चाहिए, हैड बेटर तो ये है नहीं, तो एकदम सही है, परफेक्ट है, तो वर्ब का थर्ड फॉर्म है यहाँ पे। तो रीता हैड वर्कड हार्ड, रीता ने मेहनत किया है टू गेट सक्सेस, सफलता पाने के लिए। ये तो अगला है, इससे कोई मतलब नहीं है हमें, हमें यहीं तक देखना था। तो रीता मेहनत कर चुकी थी, हैड है ना, चुकी थी, तो रीता मेहनत की थी या चुकी थी सफलता पाने के लिए। अगला एग्जाम्पल है, I had better go home. Had better मिल गया दोस्तों, और हैड बेटर के बाद हमें से हमेशा हमें वर्ब का पहला रूप चाहिए, जो कि गो वेंट गॉन में गो है हमारा, सही है एकदम। तो I had better go home, अच्छा होगा कि मैं घर जाऊं। अगला एग्जाम्पल है वी हैड। अब दोस्तों इसी को शॉर्ट में एग्जाम में ऐसे करके दे देता है, तो वी हैड है वो, we had better to leave. Leave का मतलब होता है चलना, उठ के चल चले जाना। तो अच्छा होगा कि हम चले जाएं बिफोर द पुलिस कम, मतलब पुलिस आती है उससे पहले ही अच्छा होगा कि हम चले जाएं। तो दोस्तों इसका आंसर सही क्या होगा, यहाँ पे ये टू नहीं होना चाहिए था, क्योंकि हैड बेटर के बाद वर्ब का पहला रूप आता है। और स्टैंडर्ड इंग्लिश में तो दोस्तों ये हैड भी नहीं लिखते हैं सब, वी हैड बेटर को सिर्फ लिखेंगे सब वी बेटर, तो वो भी सही है। जैसे I had better go home है, तो I had better go home को ना आई बेटर गो होम भी बोल देते हैं लोग, भाई समझने वाला समझ जाता है, सही भी है बोलचाल में। तो आई हैड बेटर कहो चाहे बेटर कहो।
और दोस्तों मैंने नॉट वाली बात बताई, नॉट अगर लगाना होता मान लो यहाँ पे I had better go home का निगेटिव, तो I had not better go home गलत, I had better not go home. तो ये जो हमारा एग्जाम्पल था वी हैड बेटर टू नहीं होगा, वी हैड बेटर लीव, हमें चलना चाहिए before the police come, police के आने से पहले। अगला एग्जाम्पल है you had not better drink a lot, अच्छा होगा कि तुम ज़्यादा शराब ना पियो, ड्रिंक का हिंदी शराब पीना भी होता है, तो यू हैड नॉट बेटर, तो दोस्तों यहाँ पे देखो गलत क्या है, यू हैड नॉट बेटर होगा कि यू हैड बेटर नॉट. मैंने क्या बताया कि हैड बेटर का नेगेटिव आपको बनाना होगा तो नॉट आपको बेटर के बाद लगाना है, तो you had better not drink a lot, V one है ही, ठीक ही है, तो यू हैड नॉट बेटर गलत है, you had better not drink a lot, अच्छा होगा कि तुम ज़्यादा शराब न पियो। I had better not leave my bag there, had better ठीक है, नॉट भी आ सकता है आगे, लीव वर्ब का पहला रूप है छोड़ना, माई बैग देयर, तो अच्छा होगा कि मैं अपना बैग वहाँ न छोड़ूँ। समझ गए दोस्तों। अगला एग्जाम, अगला रूल है हमारा रूल नंबर सेवन, बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे इंपॉर्टेंट रूल्स हैं, आपको लग रहा होगा देखने में। एग्जाम्पल्स मैं बहुत सारे दे रहा हूँ और जो जो मैं बता रहा हूँ वैसे ही आएगा, तो आप mock test में एकदम ध्यान दीजिएगा और एग्जाम में भी ध्यान दीजिएगा। हमारा जो अगला है, आपको स्पेशली क्या ध्यान देना है दोस्तों, ये कांट हेल्प, जिसे हम लोग कैन नॉट कहते हैं। सेंटेंस की शुरुआत तो सब्जेक्ट से होगी, तो कैन नॉट हेल्प के बाद जो वर्ब आएगा वो आई एन जी फॉर्म में आएगा, वर्ब का आई एन जी फॉर्म आएगा। अब इसका हिंदी क्या है, तो दोस्तों अगर आप ये स्ट्रक्चर यूज़ करोगे ना तो इसकी हिंदी है कि मैं कंट्रोल नहीं कर सकता। इसका हिंदी है पूरा कि मैं कंट्रोल नहीं कर सकता, मैं मतलब आई कैन नॉट हेल्प, मतलब मैं एकदम हेल्प नहीं कर पाता हूँ, असहाय हो जाता हूँ, कंट्रोल नहीं कर पाता हूँ किस चीज़ को, तो यही जो वर्ब आएगा उसी को एग्जाम्पल से समझाऊंगा। जैसे इसका हिंदी लिख लो पहले दोस्तों आप लोग कि कंट्रोल नहीं कर सकता, सब्जेक्ट जो भी है यहाँ पर वो कंट्रोल नहीं कर सकता। अब क्या चीज़ है तो अभी पता चल जाएगा। जैसे आई कांट हेल्प डांसिंग, मतलब मैं नाचने को कंट्रोल नहीं कर पाता हूँ, यानी रोक नहीं पाता हूँ। When I see any stage, जब मैं कोई भी मंच देखता हूँ, जैसे मैं कोई मंच देखता हूँ ना तो मैं डांसिंग जो मेरे अंदर आती है ना, नाच नाचना, मैं इसको कंट्रोल नहीं कर पाता हूँ। तो दोस्तों ये क्या करेगा एग्जामिनर ना, इस डांसिंग को ही वो टू डांस करके दे देगा, जो कि गलत है। तो आई कांट हेल्प डांसिंग होना चाहिए था, सही है यहाँ पे। मैं डांसिंग यानी नाचना को, नाचने वाली चीज़ को यानी नाचने को मैं रोक नहीं पाता हूँ जब मैं किसी स्टेज को देखता हूँ। तो याद रखना है आपको subject plus cannot plus help plus I N G form, इसी पर ध्यान देना है। हाँ, कभी-कभी कैनॉट की जगह कुड नॉट भी देता है पास्ट करने के लिए, जैसे मैं कंट्रोल नहीं कर सकता था, इसका हिंदी है मैं कंट्रोल नहीं कर सकता हूँ, उसका हिंदी है मैं कंट्रोल नहीं कर सकता था। तो आइए देखते हैं You cannot help singing, इसका हिंदी है कि तुम सिंगिंग यानी गाने को कंट्रोल नहीं कर पाते हो when you see any mic, जब तुम कोई माइक देखते हो, सही है। She cannot help to eat samosas, वह रोक नहीं पाती अपने आप को, यानी कंट्रोल नहीं कर पाती है टू ईट समोसाज। तो हेल्प के बाद वर्ब का कौन सा रूप चाहिए दोस्तों? I N G form. तो यहाँ पे टू ईट नहीं होगा, क्या होगा? ईटिंग होगा। क्या होगा? ईटिंग। टू ईट नहीं होगा, यहाँ पे ईटिंग होगा। She cannot help eating samosas, मतलब वो समोसा खाने को कंट्रोल नहीं कर पाती है, रोक नहीं पाती है। I could not help beating my son, मैं अपने बेटे को पीटना रोक नहीं पाया, मतलब मैं कंट्रोल नहीं कर पाया, आई सका, चूँकि कैनॉट की जगह could not है, कोई बात नहीं, सही है। I could not help beating my son, I N G form है, ठीक है। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, हेल्प, कैनॉट हेल्प या could not help के बाद I N G form आएगा और इसकी हिंदी है कंट्रोल न कर पाना। रूल नंबर एट बहुत ही सिंपल है, लेकिन थोड़ी सी चीज़ें इसमें ध्यान देने लायक हैं। Subject plus use to plus V one, ये use to plus V one, to plus V one को ध्यान देना है। इसका हिंदी क्या है? तो किया करता था, आप लिख लो, किया करता था, किया करता था पर अब नहीं, ये पूरा लिख लो आप, किया करता था पर अब नहीं, इसका हिंदी है। Subject plus used to plus V one, किया करता था पर अब नहीं। और अगर इसकी नेगेटिव बनाने की बात करें तो आप not simply used के बाद लगाना है। यही सारी चीज़ें हैं ना दोस्तों, कन्फ्यूज़न हो जाता है, प्रैक्टिस से सारी चीज़ें आ जाएंगी। आप भूलोगे भी बट प्रैक्टिस करते रहना। She used not to plus V one, मतलब नहीं किया करता था। तो आइए एग्जाम्पल देखते हैं। राम यूज्ड टू प्ले, ठीक है, राम खेला करता था पर अब नहीं, इसका हिंदी है राम यूज टू प्ले, पहले खेला करता था। अगला example, I use to dance, इसका हिंदी है दोस्तों कि मैं नाचा करता था। आई यूज टू डांस, मैं नाचा करता था। अगर नेगेटिव नेगेटिव बनाना होता कि मैं नहीं नाचा करता था तो यहाँ पे आप नॉट लगाते, ना कि आप डांस के पहले लगा देते। एग्जामिनर क्या करेगा, इधर उधर नॉट करेगा, तो ध्यान देना है। She, she used not to dance, एकदम सही है, क्योंकि अभी मैंने बताया कि अगर आप नेगेटिव बनाओगे ना use to plus V one का, तो used not to plus V one, तो यहाँ पे नॉट सही है, तो वह नहीं नाचा करती थी। Mohan used not to fight with me, मतलब मोहन मेरे साथ ना लड़ाई नहीं किया करता था, ठीक ही है, यूज्ड के बाद नॉट आया है तो ठीक ही है। Used not to plus V one, V one है वर्ब हमारा फाइट विद मी, मेरे साथ नहीं लड़ा करता था। अगर ये पॉजिटिव बोलना होता कि मोहन मेरे साथ लड़ा करता था तो Mohan use to fight with me, और नेगेटिव है तो Mohan use not to fight with me. गलती से भी Mohan used to not fight मत करनी, करिएगा, नॉट इधर उधर करके देगा, ध्यान देना है। तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन होगा क्योंकि ऊपर भी कुछ नॉट की पोजीशन मैंने बताई है, तो ध्यान देना है। अगला एग्जाम्पल है कि Shyam used dash me, When he was seven years old. Shyam मेरे को डैश करता था जब वो सात साल का था। तो यूज के बाद बीट्स तो मैंने बताया नहीं, I S S A S तो कुछ बताया नहीं, I N G भी नहीं बताया था इसके बाद, टू प्लस we one बताया है। तो Shyam used to beat, Shyam पीटा करता था मी मुझे, when he was seven years old, जब वो सात साल का था। दोस्तों टॉपिक समझ में आई होगी, जो भी डाउट होगा आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखिएगा या आप हमको डायरेक्ट व्हाट्सएप करिएगा, आपको एकदम डायरेक्ट हर, हर एक सवाल का जवाब मैं आपको दे रहा हूँ। तो दोस्तों मन लगा के पढ़िएगा, पढ़िएगा, नोट्स बनेगा, और जो भी मन में डाउट्स हो, कुछ भी पूछना हो, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़नी हो, वो सब कुछ आप बताइएगा। इसको मैं और भी ज़्यादा स्टैंडर्ड बनाने वाला हूँ धीरे धीरे। कुछ डिवाइसेस हैं जो नहीं आई हैं, जो बहुत जल्द आने वाली है मेरे पास, और नोट्स बना के पढ़िएगा। मैं इस पर बार बार जोर दे रहा हूँ, ऐसे नहीं कि कुछ भी उठा के पढ़ लिया, कुछ भी देख लिया, इसलिए बहुत ही मेहनत करके पढ़ना है, आराम से पढ़ना है दोस्तों, ठीक है, ओके।